अलो चिल्डन वेल्कम बैक तो नियुक्वांटम क्लासे मैसल संजयक मार कैमिस्टी एक्सपर्ट तुड़ी आप डिसका सवाट चैप्टर नमर फूर आफ टैन्थ क्लास कैमिस्टी कार्वन एंड इट्स कंपाउंड चिल्डन समस्ट्वेंटर डिमांड़ दैटर सरी यहाप से स्टार्ट करने वाला हूं बॉर्ड पर ठेक है तो वाइट बोड पर मैं मारकर से वीडियो बनाना शुरू करूंगा एविन फिरम टुड़ी ऑनवड आइवल स्टार्ट फॉर्ड वीडियो आफ टैंथ्ट क्लास कैमिस्टी ट्वैल्ड क्लास कैमिस्ट्री एंड आईट अटिक है तोडरी आईट एंड हाई धूल ट्वैल ट्यों एट एट्वा विड्ड विड्ड वीडियो एंड रिट्वैंट वाल तॉल्ट को मुझ जाट वीडियो एट अट एंड विडियो इन्वीड एंड ।ट उट प्ट अट चिल्डन क्योंकि जाए से जाए से जाए चिल्डन की नॉलेज बढ़ेगी तो नेशन का फाइदा होगा तो आइस डिसाइड़ तो सब ओल दो चिल्डन फ्री अपकॉस यह हमारे जोबी क्लासिस रहेंगी फ्री फ्री आपको पढ़ाए जाएगा नो चार्ज अप्लाइड त लिखते हैं कि कारवन है क्या तो वी फाइंड डैट मैजरिटी अफ माटिरियल विच वी यूज इन आवर डेली लाइफ जो चीजें हम अपनी लाइफ में यूज करते हैं जैसे हम सूप यूज कर रहा हैं डिटरजेंट यूज कर रहा हैं बुक्स यूज करते हैं फूर्स से यूज़ करते हैं ठीक है all these are made up of different material या तो यह पदात metal के बने होंगे कांच के बने होंगे मिट्टी के बने होंगे but most of them are made up of carbon and its compound जितने भी पदार्थ होते हैं वो सारे के सारे carbon और उसके compound से बने होते हैं they produce carbon dioxide and water on burning और हमें कैसे बता चले है कि carbon से बने कि जैसे आप टायर ले लो ट्यू ले लो ठीक है उसे जला दो लकडी ले लो कोईला ले लो जला दो तो आपको carbon dioxide मिलेगी और बाद में एश बचेगी राख बचेगी ठीक है तो सामने हमारे और यह कुछ फिगर नमर 4.1 फिगर नमर 4.1 फिगर नमर 4.3 4.1 के अंदर पेपर्स और बुक्स आर मेड़ फ्रॉम सैले लोज और सैले रोज अपने आप में कार्बन इंदर क्या होता है करान लेंधे तो उसके अंदर आपने देखा वहगा यह कर्वन की कंपाउंड की अंदर कार्वन के साथ हाइड जैन्ल और ऑफिक्शन और भी कुछ हो सकता है कर esimerkार देख सकते हैं तो उसके अंदर आपने देखा होगा यह करवन की कंपाउंड की अंदर क्या है आज वह बिल्स के सथा ही और यूनट होती है वह क्या होती है वह यूनट होती है क्या वह यूनट होती है क्वा कर बन और उसके के एंदर भी शायँiveness मुब कर्भंपाउंड होते हैं और कार्वन की कंपाउंड होते हैं अंडर संद है तो यहां तक हम ने यह डिसकस कर लिया अब हम थोड़ा सा और देखते हैं यह टेबल दिकhाई गई है उभी एक तेंग समीड ऑफ मेटल मेटल से बने हुई कुछ चीजी देखे रहो जैसे बावल स जग है वो भी ग्लास का बनाए हैं कांच की वाटर जग होते हैं सर्विंग डिशेश होती हैं कप सोती हैं नेक्स है अधर अधर से मेड़ आप कारवन जैसे मग प्लास्टिक फरनीचर बूड फायर है ना सोप डिटरजेंट्स शैंपू बुक्स यह बहुत जादे कारवन की बने होते हैं मतलब सबस्यादे कारवन इसी में पाया थे बुक्स के अंदर फूड के अंदर मैडिसेंस के अंदर ठीक है नेक्स पेज़ पर आते हैं अब हम यह देखते हैं कंक्लूजन क्या हुआ हुआ कि जो हमारा डेली लाइफ है तो यह सारे के सारे आइटम्स जो मैंन पानी लो उसके अंदर कार्वन है प्रेक्षीm कारवनेट की साथ के साथ क्यूसियम हुआ कर वा चूने का पानी लो उसके अंदर फ्रो करो तो केलिसियम कारवनेट बन जागा सफेद पपड़ी बन जागी इस से पताचलता है कि जो कंपाउंड से होते हैं चाहिँ है लोत कि सारी चिल्डन को यह टैंथ क्लास में आपको पढ़ाए गया होगा वही चीज यहां पर रिपीट की जा रही है के बल जो यह आपका डाइगराम दे रखा यहां पर पिक्चर के अंदर यहां पर यह एक नई चीज है बस और बाकी की सारी चीज पुरानी है तो फिर भी अग करता हूं और इस वीडियो को मैं थोड़ा सा और ज्यादे एडवांस कर रहा हूं और मैं होब करता हूं कि आप लोग स्टाडी करेंगे तो अटमिक नमबर आफ कारवन सिक्स होती है तो तो टू कॉमा फॉर उसका इलेक्टोनिक उन्फिशन होता है इसका मतलब क्या है के श उनका एलेक्टोनिक कॉंफिगूरेशन अक्वाट करना चालते मतलब टकर में एक्ट्रोन को अक्वार कना चालते हैं जब तर आ यह नहीं हो आप बात बनने वाली नहीं तो एक्प्रण की कि बजह से कारवन भी 4 इलेक्टोन की requirement होती है इसलिए कारवन एक teta valent compound है तो reason यह है कि balance cell के अंदर 4 इलेक्टोन है तो यह ऐसा तो है नहीं कि 4 इलेक्टोन किसी को दे दे तो यह positive charge बन जाए जब 4 इलेक्टोन किसी को ले ले तो negative charge आ जाए ऐसा possible नहीं तो sharing हो सकती है तो 4 इलेक्टोन की sharing होने की बज़े से कारवन को टेटा valent बोला जाता है तो इस topic में सबसे important बात यह थी कि कारवन की balance चार होती है और यह टेटा valent दिखाए गया यह आपका मीथेन है तो कारवन की balance आपकी 4 कैसे बता जाती है मीथेन के आदार पर तो मालो CH4 था यहाँ पर इसे दिखनी रहा है center में सी बना लो जहां पर hydrogen यहां पर hydrogen ठीक है यहां पर hydrogen और यह आपका hydrogen है तो फोर hydrogen दिख रहे हैं इस molecule के अंदर तो यह सारे के सारे point है जो आपकी hydrogen ठीक है यह आपका टेटा valent carbon in case of methane दिखाए गया है ठीक है carbonate compound है हम और भी discuss करेंगे अब हम इसके ब सिंगल कोबलन बॉंड डवल कोबलन बॉंड टिपल कोबलन बॉंड की बाते करेंगे ठीक है तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए thank you so much have a nice day thanks for watching and इस वीडियो को like चरू करें और अगर चैनल को आपने subscribe नहीं किया तो subscribe करें और press the bell icon for more update thanks so much have a nice day best of luck